बंदे आज के इस कारिक्रम में उपस्तित भारती जन्ता पार्टी के छेत्री अध्यक्स सि मोहित बेनिवाल जी हमारे लोक प्रिय सांसत सि प्रदीप चौधरी जी पिछडा वर्ग आयोक उत्तर प्रदीश के अध्यक्स सि जस्वंत सेनी जी प्रदीश के सव प्रभारी कैप्टन अविमन्यु जी महापाउर सि संजीव बालिया जी पूर सांसत सि रागो लखनपाल जी जिला परिशत के अध्यक्स सि मांगी राम चौधरी जी जन्पत के प्रभारी प्रदेश मंत्री सि चंद्र मोहन जी महानगर अध्यक्स सि राकेश जैन जी जिला अध्यक्स महेंद्र सेनी जी डीके सरमा जी और आज के सकर्क्रम में मंच पर उपस्तित हमारी बेहड से विदायक सि नरीश सेनी जी नोकोड से प्रत्यासी सि मुकेश सौधरी जी सहरनपूर नगर से प्रत्यासी सी राजियु गुंबर जी सहरनपूर देहाद से प्रत्यासी सी जगपाल सिंग जी देवबंद से प्रत्यासी ब्रजेश सिंग जी रामपूर मनिहारन से प्रत्यासी सी देवेंदर निम जी गंगो के प्रत्यासी सिकेरत सिंग गोजर जी और भारी संख्या में आज यहां पर पस्तित उपधाईयों बहनों मैं सबसे पहले मा साखंबरे और माता बाला सुंदरी की इस किरपा भूमी सहारनपुर को कोट कोट नमन करते वे कि आप सभी भाई और बहनों का हिर्दय से स्वागत करते हैं अविनंदन करते हैं भायों बहनों मा साखंबरी के इस पावन धाम में और इस पावन धरा पर आज देश के सश्री प्रधान मंत्री जी का मार्ग दर्शन कुछी देर में हम सभी को प्राप्त होने वाला है मैं इस अवसर पर आप सभी सहरनपुर के भाई और बहनों का आज के इस चुनावी सभा में हिर्दे से स्वागत करता हूँ कि आप लोग इतनी जल्दी समय पर यहां पर पस्तित हो करके भारती जनता पार्टी के कमल चुनाचिन को ले करके प्रते एक घर घर में जाकर के भारती जनता पार्टी के प्रत्यासियों को विजई बनाने में अपना योगदान देंगे वायोबेनों आज से पांच वर्स पहले भारती जनता पार्टी आपके सामने कुछ संकल्प ले करके आई थी और वा संकल्प था उत्तर प्रदेश में हम माफिया राज और गुंडा राज समाप्त करेंगे वा संकल्प था हर बेटी को सुरक्षा की गारंटी देंगे वह संकल्प था उत्तर प्रदेश में पेशेवर माफ्या और अपराधियों को सदेव से यहांस की धर्ति से मुक्त करके एक भै मुक्त वातावरण देने का कारी करेंगे आज जब अपने पांच साल के कारेकाल को पूरा करते वे भारती जंता पार्टी की डवल इंजन की सरकार एक बार फिर से आपके पास आई है आज मैं आप से पिए कह सकता हूँ कि पांच साल के बाद आज हम सब यह कह सकते हैं कि आज उत्तरप्रदेश बड़े-बड़े माफ्या और अपराधी जो पहले सत्ता के संग्रक्षन में रह करके उत्तरप्रदेश के ब्यापारियों का आमनागरिकों का जीना हराम करते थे जो गुंडे और सोहदे बेटियों की सुरक्षा के लिए खत्रा बने वे थे आज में पांच साल के बाद कह सकता हूँ या प्राधी और माफ्या आज उत्तरप्रदेश की धर्ती से या तो छोड़ करके जा चुके हैं या उत्तरप्रदेश सरकार की बुल्डोजर ने उनको ठिकाना लगाने का काम भी कर दिया है आज पस्यमी उत्तरप्रदेश हो या मध्या उत्तरप्रदेश पूर्वी उत्तरप्रदेश हो या बुंदेल खंड चारों वोर उत्तरप्रदेश की कोई भी बेटी कोई भी बहन बे जिजक जा सकती है उसे आज कोई भै किसी सोद्य और किसी गुंडे का नहीं है ये बेटी की सुरक्सा के साथ उत्तर प्रदेश के ब्यापारियों की सुरक्सा के साथ उत्तर प्रदेश के नागरिकों की सुरक्सा के साथ जो वाइदा भारती जनता पार्टी की सरकार ने किया था अपने उस वाइदे को भारती जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार ने भाईो बेनो ये वही साहरनपुर है जो सीमान्त जन्पद होने के कारण सदे उपेक्सित रहता था यहां के बारे में पिछली सरकारों को कोई पुरसती नहीं थी और पहली बार आपने देखा होगा डवल इंजन की सरकार किस रूप में कारे करती है एक दरदन से जादा बार मैंने अकेले सहरनपुर का दोरा किया था और यहां के विकास की योजनाओं के साथ यहां के जन प्रतिंदियों से चर्चा की थी आज सहरनपुर दिल्ली मार्ग हो या सहरनपुर से हरिद्वार जाने वाला मार्ग या भायो बेनो आपकी बहुत प्रतिक्सित्वा मांग कि सहारणपुर में मासा खंबरी के नाम पर हमारा एक विश्विद्याले होना चाहिए आज उस विश्विद्याले की मांग को भी सहारणपुर के अंदर पूरा कर दिया गया है भायो बेनो ये सीमांत जन्पद होने के नाते जो सदेव एक चनौती हम सब के सामने बनी रहती थी और वा चनौती इस बात की बनी रहती थी कि सीमांत जन्पद होने के नाते झाल झाल पर दंगा करवाते थे कोई भूला नहीं होगा मुझफव नगर का दंगा सहारनपुर का सिक्विरोधी दंगा और कोई भ्यक्ति केराना और कांदला को पस्यमी उत्तर प्रदेश में कभी भूल नहीं सकता यह वही छेत्र है जहां पर कभी ब्यापारी प्लैन करता था आपको याद होगा कि मुझफव नगर के दंगे के पीछे का कारण क्या था दंगे का एक ही कारण था सचिन और गौरव नाम के दो युवक अपनी बहन की रक्सा करने के लिए सोहदे से बचाने के लिए जब कभाल कस्पे में जाते हैं इन दो नौ योकों की हत्या कर दी जाती है उस समय एक लड़का सत्ता में बैट करके लखनों से दंगा करवा रहा था और दूसरा लड़का जो ये दो लड़कों की जोड़ी आई है ये दूसरा लड़का दिल्ली से दंगों का तमासा देख रहा था तब इसके मुँपर कभी नहीं निकला कि ये निर्दोस नागरिकों की हत्या क्यों हो रही है झाल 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 करते वे पस्सिम में कावड यात्रा निकलती है मतुरा ब्रिंदाव में बर्ज तीर्थ विकास परीशत का गठन होता है तो पूरब में अवद में भगवान राम का भव्य मंदिर के निर्मान का कारे भी संपन्न होता है कि यह सभी कारेकरम भारती जनता पार्टी की डवन इंजन की सरकार करवा रही है और इसलिए भायों बेनों आज मैं आपके पास आयों आपसे कहने के लिए आधनिये प्रधान मंत्री जी कुछी देर में उनका शानिद्या हमें प्राप्त होगा मेरी आप सबसे पील होगी इदार जो लोग खड़े हैं उनसे मिरी फिलोगी वे लोग खड़े न रहे सीधे पहले अपना आशन करण कर ले कुर्षी करण कर ले जल्दी से आकर के वेले गुदर दर बैठे ना वा तुरंट चले जए अपनी जगे बैठ ले इस्तान ले ले भाईो बेनो आपने देखा होगा वर्तमान में पुरी दुनिया और पुरा देश करोना महामारी का सामना कर रही है करोना के दोरान या तो केंद्र सरकार कारे कर रही थी या राज्य सरकार कारे कर रही थी या फिर भारती जनता पार्टी के पदादी कारी और जन प्रतनिती कारे कर रहे थे एक एक ब्रक्तिका हाल चाल लेना उनकी सेवा करना उनके सयोग के लिए खड़ा रहेना और सरकार ने तो फिरी में टेस्ट, फिरी में उपचार, फिरी में वैक्सीन, कितने लोगों ने वैक्सीन ले लिया है, करोना का वैक्सीन कितने लोगों ने लिया है आप सब को मैं फिर्दे से भी नंदन करूँगा कि आप सब ने वैक्सीन ले लिया है फिरी मैं वैक्सीन सब को वैक्सीन ये मोदी जी ने दिया है बैयो बेनो जो लोग वैक्सीन के खिलाब दुस्परचार करते थे कहते थे ये वैक्सीन भाजपा वैक्सीन है कहते थे ये वैक्सीन मोदी वैक्सीन है आज उनको जवाब दीजे ये भाजपा वैक्सीन नहीं हमारी जान को बचाया है और फिरी वैक्सीन सब को वैक्सीन के साथ ही बैयो बेनो डवल डोज रासन का डवल इंजन की सरकार ने आज मैं आप सबसे पील कर रहा हूँ कुछी देर में आदनिये प्रधान मंत्री जी का अगमन हो रहा है मैं आप सबसे पील करूंगा कि आप सभी जो लोग यहां कोने में खड़ें किर्प्यावे लोग कुर्सी ले ले इस साइड को आ करके वहां खड़े न रहे तुरंद जा हैं वे जो लोग पीछे खड़े हैं वे लोग जा करके वहां कुर्सी ले ले और भायों बेनों ये कारिक्रम हमारा निरंतर चलेगा आज के सोसर पर मेरी आप सबसे पील होगी बारती जनता पार्टी के बेहट के प्रत्यासी सी नरेश सेनी नकुड से प्रत्यासी सी प्रगर से सी राजीव गुंबर, सहारनपुर देहाद सी जग्पाल सिंग, देवबन से कुमर ब्रिदेश सिंग, रामपुर मनहारन से सी देवेंदर निम और गंगो से कीरत सिंग बूजर इन सभी प्रत्यासियों को कमल चुनाचिन पर 14 फरवरी को भारी बहुमत से भारत माता की जैजे श्री राम जैजे श्री राम आपके बीच में चंद मिंटों में माननिया प्रधानमंत्री आदर्निया नरेंदर मोधी जी पहुंचने वाले हैं कि मैं इधर दाई नियों और बाहर जो लोग खड़े हैं और प्रशास निगधिकारियों से निवेदन करूंगा कि वह बैरिकेड में इस पेस बना करके उनको कुर्सियों तक आने दे और जो लोग बीच में खड़े हैं पीछे लोगों को दिख नहीं रहा हैं सब खड़े ह हो रहे हैं आप लोग कुर्सियों पर करके बैड़ जाएं थोड़ा अनुशाशन का परीचे देंगे सभी लोग कुर्सियों पर बैड़ जाएं जो लोग खड़े हैं वह थोड़ा पीछे होकर के कुर्सियों पर बैड़ जाएं पीछे के लोगों को दिखेगा नहीं और ज आज सारणपूर की पावन धर्ती पर देश के बहुत ही लोगप्रिये शश्वी तपस्वी आधर्णिया प्रधानमंत्री जी जिनको सुनने के लिए आप सब लोग इंतजार कर रहे हैं वे चंद ही मिंटों में आपके बीच में होंगे वे सारणपूर पहुच चुके हैं वे मैं आप सबसे निवेदन करूंगा एक बार जोर दार उद्गोश्च करेंगे बोलो भारत माता की भारत माता की भारत माता की अ कि मैं सदर विधान सबसे प्रत्याशी हमारे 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 बीच में कि सारणपूर जन्पत के साथो प्रत्याशी यहां पर उपस्तित हैं नगर विधान सबा से राजीव गुंबर जी उपस्तित हैं आप सब लोग उनको आशिरवाद दे करके इस बार विधान सबा चुनाओं में जिता करके एक विधायक बना करके भेजेंगे ऐसा आप से निवेदन हैं एक बार उनको आशिरवाद देने की कृपा करें हमारे बेहट से प्रत्याशी नरेश शेनी जी भी इस कारकरम में उपस्तित हैं नकुड से हमारे प्रत्याशी आदर्निय मुके शौदरी जी उपस्तित हैं सदर देहात विधान सबा से हमारे प्रत्याशी जगपाल सिंग जी उपस्तित हैं हमारे देवबन से विधायक वैप्रत्याशी कुवर ब्रजेश शिंग जी उपस्तित हैं हमारे रामपुर मनिहारन से विधायक वैप्रत्याशी देवेंदर नीम जी भी उपस्तित हैं और गंगो विधानसभा के बहुती लोग प्रिये विधायक वैप्रत्याशी आदरनिय की एक बार जोड़दार भारत माता के उद्गोष के साथ अपने सभी परत्याश्यों को आशिरवाद देने की कृपा करेंगे बोलो भारत माता की जो गैलरियों में लोग खड़े हैं बीच में आप लोग पीछे कुर्सियों पर बैठने की कृपा करें मैं प्रशास्निक अधिकारियों से निवेदन करूँगा कि यह जो लोग पीछे बीच में खड़े हैं उनको बिठाने की कृपा करें जो कुर्सिया खाली हैं और अपने पार्टी के जो संगटन के पतादिकारी हैं वह भी कुर्षियों पर सब लोगों को बिठाने की कृपा करेंगे जो मैं देख रहा हूं सब लोग आ गया गया है वो पीछे कुर्षियों पर बैट जाए जो खड़े हैं पीछे जाकर के कुर्षियों पर अपना इस्थान ले ले और दाइनी और भी जो लोग खड़े हैं बेरिकेड के बाहर वो चल करके बीच में बेरिकेड में उपनिक हैं वह कुर्सियों पर अपना इस्थान ले लें दाइनी और जो लोग खड़े हैं भाईया पीछे जाए पीछे जाकर के इस्थान ले लीजिए और जो अंति छोर पर मैं देख रहा हूं वो लोग कड़े हैं वो लोग कुर्सियों पर अपना इस्थान ले लेंगे जल्दी हमारे बीच में मानने प्रधान मंतिरी जी पहुंचने वाले हैं भारतिय जन्ता पर्टी भारतिय जन्ता पर्टी हमारे महिलाओं का एक समू भाई और बैठा हाँ एक बार जोड़दार उद्गोश्ट करेंगे बोलो बारत माता की बारत माता की योगी आज तेना जिंदा अबाज योगी आज तेना जिंदा आबाज माने निरेंडर मोती न आबाध महाने नहिंदर मोती न आबाध बारत बाता की बारत बाता की बंदे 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 बारत बाता की बारत बाता की नरेंद्रमोधी जिंदाबाद मानी नरेंद्रमोधी जिंदाबाद मानी योगी अजतना जिंदाबाद मानी योगी जिंदाबाद नारी के सम्मान में नारी के सम्मान में वेपारी की सुरक्षा में वेपारी की सुरक्षा में किसान के सम्मान में किसान के सम्मान में नारी के सम्मान में नारी के सम्मान में वेपारी के सम्मान में उत्तर प्रदेश के विकास में कि उत्तरप्रदेश के विकास में भारतिये जनता पाठी योगी या इत्यनाद योगी या इत्यनाद मैं कहूँगा आएंगे तो आप कहेंगे योगी ही आएंगे तो आएंगे तो आएंगे तो आएंगे तो आएंगे तो अब की बार 350 पार अब की बार अब की बार अब की बार नारी के सम्मान में नारी के सम्मान में हमारे बीच में देश के बहुती लोगप्रिया प्रधान मंतरी आदर्णिया नरेंदर मोदी जी पहुच चुके हैं एक बार जोड़दार तालियों के करहार से उनका स्वागत हो भारत माता की भारत माता की मोदी भारत माता की भारत माता की भारत माता की जै श्री राम आपके बीच में देश के बहुती लोगप्रिया शश्वी प्रान मंतरी आदर्णिया नरेंदर मोदी जी पहुच चुके हैं वह जल्दी आपके सामने होंगे मैं सभी से निवेधन करता हूँ आप लोग कुर्शियों पर अपना स्थान ले लें बोलो भारत माता की भारत माता की भारत माता की जो पीछे लोग खड़े हैं वो भी दाईनी और से मंच पर स्थान लें अमारे बीच में आदर्णिया प्रधार मंतरी जी पहुच चुके ह मोदी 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 भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद मोधी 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 सारणपुर की इस पावंधर्ती पर मैं देश के बहुत ही लोगप्रिय यशश्वी देश को एक नई पहचान दिलाने वाले विश्व के सरवाधिक लोगप्रिय नेता उनका बहुत बहुत अमयंदन और स्वागत करते हैं और स्वागत की इसी कड़ी में मैं मानिय प्रधान मंत्री जी के स्वागत है तू मैं निवेदन करूँगा मानिय प्रधान मंत्री जी के स्वागत के लिए उत्तर प्रदेश के कि लोग प्रिया मुख्यमंत्री आधर्णियय योगी आधित्यनाजी से कि वैं प्रतीक चिंदे करके मान्यप्रधान मंत्री जी का स्वागत करें कि अब मैं निवेधन करूगा सारणपूर जनपत के अपनी सातों विधान सभाओं के प्रतियासियों से कि वह किसानों के सम्मान का प्रतीक हल भेट करके मान्यप्रधान मंत्री जी का स्वागत करेंगे भारत माता की मोधी मोधी नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद आज सारणपूर की इस पावन धर्ती पर माता शाकुम्री देवी की इस पावन धर्ती पर आदर्णिया प्रधान मंत्री जी पहुंचे हैं एक बार जोड़दार तालियों की कराट से आप सब उनका स्वागत करेंगे कारेक्रम में उपस्तेत प्रदेश के अशाश्वी मुख्यमंत्री जी के स्वागत है तू मैं कहराना लोकसभा के सांसद आधर्णिया प्रधीप चौद्री जी से निवेदन करूंगा वे मनने मुख्यमंत्री जी का प्रतीक चिंदे करके स्वागत करेंगे बोलो जै श्री राम जै जै श्री राम मैं कारेक्रम को आगे बढ़ाते हुए उत्तर प्रदेश के बहुती लोग प्रिये यशाश्वी मुख्यमंत्री आधर्णिया योगी आधित्यनाजी से निवेदन करूंगा कि वे आए और अपने सार्व करिवित उत्वोदन से सब का हमा आधर्णियः मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाजी आधर्णिय प्रद्हान् मंत्री जे को भारति जनता पार्टी च्ट्रिय अध्यक्स क्या सिमर मोहिद बैनिवाल जैंception कि लोग प्रिये सांसा सि प्रदीप चौधरी जे भारती जन्ता पार्टी के हमारे सभी सातों विधानसवा सीटों से प्रत्यासी गाण उपस्तित सभी भाईयों बहनों मैं मा साखंबरी और माता बाला सुंदरी की स्पावन धरा धाम पर देश के ससी प्रधान मंत्री जी का सहारन पुर वासियों की ओर से प्रदेश वासियों की ओर से हिर्दे से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ भाईों बेनों मैं आबारी हूं आधन ये प्रधान मंत्री जी का किनों ने इस करोना कालखंड में पूरे देश के अंदर इस सदी की सबसे बड़ी महामारी के दोरान देश के 135 करोड लोगों के जीवन को बचाने के लिए जिस कोविट प्रवंदन के माध्यम से दुनिया के अंदर पूरे भारत वासियों के सम्मान को बढ़ाने का कारे किया है आज उसका पेड़ाम हमारे सामने है कि करोणा की तीसरी वेब कब आई कब चली गई किसी को पता नहीं लेकिन हर व्यक्ति सुरक्षित भी है और डबल इंजन की सरकार डबल डोज रासन का भी प्राप्त कर रही है भाईो बेनो उत्तर प्रदेश विधान सवाद चुनाओं का आज प्रथम चण का मद्दान हो रहा है प्रदेश की 58 सीटों पर 11 जनपदों में जहां ये मद्दान बड़े धूम धड़ाके के साथ एक बार फिर से आदरिये मोदी जी के नित्रतों मार्क दरसन में डबल इंजन की सकार अधर प्रदेश के अंदर फिर से आएगे इस संकल्ब के साथ उत्तर प्रदेश का मद्दाता वोड़ देने के लिए उत्सुक है तो आज जब आदरिये प्रदान मंत्री जी ने 2022 के विधानसवा चुनाओं में अब तक बर्च्वली सभी प्रदेश वास्यों का और देश वास्यों का मार्क दरसन किया और आज जब प्रत्यक सुरुप से उपस्तित हो करके वहाँ आज अपना मार्क दरसन दे रहे हैं दोनोंने मास साखंबरी के इस पावन धाम को चुना है मैं सौसर पर आदरिये प्रदान मंत्री जी का एक बार फिर से आप सभी की ओर से हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करते वे आदनिये प्रदान मंत्री जी को साधर आमंतित करता हूं कि आदनिये प्रदान मंत्री जी हम सब का मार्क दरसन प्रदान करें आदनिये प्रदान मंत्री जी भारत माता की भारत माता की भारत माता की मा शाकुम्बरी की भुमी सहारनपूर के समस्त भाई और बैनों को आधर पुर्वग नमस्कार जहां मा दुर्गा के चार रूपों से एक जगह दर्शन होते हैं ऐसी पावन जगह से मैं सभी माताओ बैनों बेटियों का अभिनंदन करता हूँ मुझे खुशी है कि इस चुनाओ में प्रत्यक्ष जनता जन्दार्दन के समस्त आप सबके दर्शन करके प्रचार की शुरुवात सहारनपूर से ही हो रही है और मैं आज यहां से प्रत्थम चरण के मतदान जो चल रहा है वहां के मतदाताओं की भी समाच चाहता हूं मेरा एक फर्द बनता था कि चुनाव गोसित होने के बीच बाद उनके बीच में जाओं लेकिन जा नहीं पाया था इलेक्षन कमिशन ने कुछ मर्यादाय रखी थी वर्च्योल तो समीट में जुरूर उनसे मिल लिया था लेकिन रूबरू जाकर के दर्शन नहीं कर पाया था तो मैं प्रत्थम चरण के मतदाताओं की शमायाचना के साथ दूसरे चरण के मतदाताओं को प्रणाम करते हुए आपके अफिरवाद ले करके आज चुनाव अभियान का आरंब कर रहा हूं भाईयों भेनों इस छेत्र के लोगों ने ठान लिया है जो यूपी को विकास की नई उचाई पर पहुचाएंगा उसको ही वोड़ देंगे जो यूपी को दंगा मुक्त रखेगा उसे ही वोड़ देंगे सही है ना दंगा मुक्त होना चाहिए नहीं होना चाहिए ये दंगों के खेल फिर से आने नहीं जेना है ना जो हमारी बहन बेटियों को भाय मुक्त रखेगा हम उसे ही वोड़ देंगे जो अपराधियों को जेल बेजेगा हम उसे ही वोड़ देंगे आज पस्ची में यूपी के कुछ विदान सबाग छेत्रों में आज पस्ची में उत्तर प्रदेश के कुछ विदान सबाग छेत्रों में पहले चरण का मद्दान चल रहा है अभी रास्ते में जो मुझे पहले ट्रेन की खबर किसी ने दी मुझे बहुत आनंद हुआ कि ठंड में भी सुबे सुबे लोग बहुत बड़ी बड़ी कतारे लगा करके मद्दान के लिए पहुँचे हैं मैं चुनाव आयोक का चुनाव की ड्यूटी में लगे सभी कर्मचारियों का और अपनी लोगतांत्री जिम्मेदारी निभाने के लिए कतार में खड़े रह करके मद्दान के लिए आगे बड़े हैं ऐसे सभी मद्दाताओं का भी मैं अभिनंदन करता हूँ साथियों भाजपा ने यूपी चुनावों के लिए अपना जो गोशना पत्र जारी किया है ये गोशना पत्र लोक कल्यान का संकल्प पत्र है डबल इंजिन की सरकार जो काम कर रही है उसके पीछे और उसके लिए यूपी में भाजपा सरकार बहुत जरूरी है गरीबों को पी-एम आवास योजना के घर मिलते रहे इसके लिए यूपी में भाजपा सरकार बहुत जरूरी है गरीबों को अच्छे अस्पतालों में पांच लाख रुपिये तक के इलाज की मुप्त सुविधा मिलती रहे इसके लिए यूपी में भाजपा सरकार बहुत जरूरी है छोटे किसानों के बैंक खाते में पी-एम किसान योजना उसका पैसा सीधा उसके खाते में पहुंचता रहे इसके लिए भी यूपी में भाजपा सरकार जरूरी है गरीबों को इस महामारी के समय मुप्त राशन मिलता रहे इसके लिए भी यूपी में बाजपा सरकार जरूरी है गरीबों को कोरोना के कालखन में वैक्सिन मुप्त लगने में दिक्कत ना हो इसके लिए भी यूपी में बाजपा सरकार जरूरी है भाई व भेनों ये मैं इसलिए दोहरा रहा हूँ मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये जो गोर परिवारवादी ये गोर परिवारवादी लोग सरकार में होते तो शायद वैक्सिन रास्ते में कहीं भीकी जाती और आप कोरोना से भाय से आकंत आतंकित हो करके जीवन मुर्त्यू की लड़ाई लड़ने के लिए मजबूर हो जाते हैं कि डबल इंजीन की सरकार हमारे यहां जो यूनिवर्सिटी बना रही है सहारनपूर को आधुनिक सडकों द्वारा दिल्ली वर उत्राखंट से जोडने का काम कर रही है इस तरह के काम बेर रोग टोग चलते रहे इसके लिए यूपी में बाजपा सरकार जरूरी है साथियों सहारनपूर, खेती, किसानी के साथ ही उद्द्यमियों का भी गड़ है यहां लकडी का फरनीचर का इतना काम होता है आप सभी जानते हैं कि कोई भी सामान समय पर पहुचाना कितना जरूरी होता है और मिले लेकिन समय पर समान न पहुचे तो फिर और ही मिलना बंद हो जाता है किसान भी जानते हैं कि उनकी उपट चैफ़ल हो, सबजीया हो, फूल हो अगर जहां पहुचाना है वहां पहुचाने में अगर देर हो जाती है तो उसमें से काफी मातरा में उनका पैदावर बर्बाद हो जाती है, सड़ जाती है इसे समझते हुए ही योगी जी की सरकार यूपी के अलग-अलग जीलों को अच्छी सडकों से जोड रहे हैं यूपी की कनेक्टिविटी बना रहे हैं गंगा एक्स्प्रेस वे दिल्ली देरादून एक्स्प्रेस वे दिल्ली यमनोत्री हाईवे दिल्ली सहारनपूर फोरलेन सहारनपूर एरपोर्ट यूपी में इतनी तेजी इतने बड़े-बड़े काम पहले कभी नहीं हुए पहले कभी हुआ था क्या ऐसे काम हुए थे क्या इतने जल्दी से होते थे क्या भाई और बेहनों बाजपा सरकार का ये इतिहास है ये परंपरा है बाजपा सरकार जो संकल्प लेती है उसे पूरा करके दिखाती है ये हमारी ही सरकार है जिसने गन्ना किसानों को पहले के मुकाबले कहीं जादा का भुक्तान किया है गन्ना किसानों को जितना पैसा पहली की सरकारों के दस साल में मिला था उससे जादा राशी योगी जी की सरकार ने उन्हें दी है हम गन्ना किसानों को एक और परेशानी से मुक्ती दिलाने का स्थाई उपाई भी कर रहे हैं क्योंकि ऐसी समस्या है हर बार आए राजनीती चलती रहें और किसान बेचारा ये राजनेतावपन निर्फर रहे हम किसान को भी आत्मन निर्फर बनाना चाहते हैं गन्ने किसान की ताकत बढ़ाना चाहते हैं हमारे गन्ना किसानों के सामने एक ऐसी समस्या होती है कि चीनी की किमते कम हो या फिर चीनी मिले बंद हो तो गन्ना किसान सबसे पहले परिशान हो जाता है दुनिया के बाजार में चीनी की पैदावर बढ़ जाए तो भी भारत में चीनी कारखाने चीनी की पैदावर से डरते हैं कारखाने बंद करते हैं गन्ना किसान को परिशानी होती है अनेक प्रकार की चुनोतियां चीनी का वैस्विक बाजार उपर निचर हो जाए तो मुसिबद गन्ना के किसान को हमारे के यहां के चीनी के उत्पादन кम अदिक हो जाए गन्ना किसान को परिशानी हमारे चीनि कारखाने चले या बंद रहे गन्ना किसान को परेशानी इस चुनवती से निपटने के लिए हमारी सरकार एक बड़े विजन के साथ स्थाई उपाई के रास्ते पर इस पूरे एक शेत्र को ले जाने के लिए काम कर रही है गन्ना किसानों के हितों को ध्यान मग रखते हुए अब गन्ने से सिर्फ चीनी बने ऐसा नहीं चीनी न बने तो गन्ना किसान परेशान हो जाए इसा नहीं दुनिया में चीनी की मांग कम हो जाए और चीनी पैदा करना वाले चीनी पैदा करना बंद कर दे तो गन्ना किसान परेशान हो जाए या सितितिते बाहर निकालने के लिए अब गन्ने से जब जरूरत पड़ेगी तब चीनी बनाएंगे, जब जरूरत पड़ेगी तब इधेनॉल बनाएंगे लेकिन गन्ने किसान को परिशानी नहीं आने देंगी और इसके लिए बहुत बड़ा भियान चल रहा है ये गन्ना किसानों को लाब भी दे रहा है और उनकी आर्थीक वबस्ता को एक गारंटी देता है शुरक्षा देता है मुझे खुसी है योगी जी ने तावर तोब इस काम में मेरी मदद की और भारत सरकार जो मिशन ले करके चल रही थी योगी जी कंदे से कंदा ले करके मिला करके मेरे साथ चले और इतने कम समय में यूपीस को 12,000 करोड रुपिये गन्ने से जो इथेनौल बना ना 12,000 करोड रुपिया इथेनौल से मिले है जो उत्तर पदेश के काम आ रहे है भाईयो बैनो गन्ना कितान को सुरक्षा दे रहे है और मेरे गन्ना किसान भाईयों, मेरे उत्तर प्रदेश के नवजवानों, मेरे शब्द लिख करके रखिये आने वाले दिनों में ये मामला बारा हजार करोड़ टकने वाला नहीं है, ये रासी और बढ़ने वाली है और इसे गन्ना किसानों की आमदनी में भी वुर्द्धी होगी और उनकी समस्याओं का स्थाई समादान निकलेगा यूपी में जो पहले सरकारे रही वो इस तरह का भीजन लेकर काम करही नहीं सकती थी कारण कारण परिवार वाद परिवार चे बहार देखना ही नहीं सोचना ही नहीं आपकी चिंता कभी करनी ही नहीं सब कोच माफियाओं के भरो से चलाते रहना भाईयो भेनो हम साई समाधान के लिए कदम उठाते हैं हम साई समाधान के लिए रास्पे खोचते हैं हम हंदुस्तान के हर गाउं को हर किसान को हर नागरिक को आत्म सम्मान के साथ जीने देखा अउसर देने के लिए काम कर रहे हैं साथियों सहरनपुर में व्यापार कारोबार बड़े हमारे दुकानदार साथी बीना चिन्ता के काम कर सके इसके लिए कानून का राज भी बहुत आवश्चक है सहरनपुर के मेरे पैरे भाईयों मैंनों बताओ जरा मुझे ताकत से जवाब देना कानून का राज होना चाहिए के नहीं होना चाहिए कानून का डंड़ा चलना चाहिए के नहीं चलना चाहिए हर बहन बेटी को सुक्चेन की जिंदगी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए एक एक नागरी को सुरक्षा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए भाईयो बहनों ये जो आप चाहते हैं इसके लिए योगी जी काम कर रहे हैं तो कहते हैं देखो योगी जी ने उसको जेल में डाल दिया उसको जेल में डाल दिया तो क्या उसको महल में बेजे क्या निया उसको महल में बेजे क्या भाईयों बेहनों पहले यहां क्या सिती थी यह आप लोग मुझसे जादा जानते हैं कानून व्यवस्ता सुधारने पर उत्तर प्रदेश में निवेशकों में एक बार फिर अउद्योगीक विकास का विश्वास आया है भाजपास सरकार यूपी के हर जिले हर छेत्र की ताकत वहां की विशेस्ता को पहचान कर उसे बढ़ाने में जुटी है इसी सोच के साथ वन डिस्ट्रिक वन प्रोडक योजना शुरू की गई है योगी जी की सरकार ने छोटे लगू और कुटिर उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए भी निरंतर काम किया है साथियों आपका उत्सा आपका प्यार मेरी सर आँखों पे आपने इतना प्यार दे रहे हो क्यार मेरी सर आपका शुरूएं करे shao प्यार मेरी सर काम क्यार मेरी sogen रहे हो मेरे प्यारे भाईयों भेनों आपका ये प्यार आपके ये आशिरवाद मैं आपको ब्याज समेथ लोटाऊंगा विकास करके लोटाऊंगा आपका कल्यान करके लोटाऊंगा साथियों सहारनपूर की लकड़ी की नकाशी आज विश्वप मैं अपना डंका बजा रही है हमारे कितने ही छोटे मोटे परिवार अनेक नवजवान अनेक परिवार इस कुटी दुद्योग से जुड़े हुए है लेकिन इस लकड़ी की नकाशी को एक बड़े ब्रांड के तौर पर आगे बढ़ाने का काम भाजपा की सरकार ने ही किया है 2017 से पहले कोई इस उद्योग की सूद लेने वाला नहीं था भाईयों मैंनों मुझे बताईए एक सवाल का जवाब देंगे आप मुझे बताईए ये योगी जी की सरकार बनने के पहले ये नकाशी का काम यह होता था कि नहीं होता था होता था कि नहीं होता था उसके पहले जो सरकारे चलती थी तब भी होता था कि नहीं होता था मोधी जी दिल्ली में आये उसके पहले भी होता था कि नहीं होता था आपके दादा परदादा भी करते थे नहीं करते थे लेकिन इतनी सरकर्य आई इतने नेता आए किसी ने आपको पूछा ही नहीं यह भाजपा सरकार है जिसने आपकी ताकत को पहचाना है और दुनिया में डंका बजाया है आज देखुए आज यह नकासी लकड़ी का नकासी का जो काम है उसको जी आई टैक यह डबल इंजीन की सरकार ने ही दिया है यह दिलवाने का काम हमारी सरकार ने किया है जब मैं बोकल फॉर लोकल बोलता हूं बोकल फॉर बोकल फॉर तो उसमें भी सहारनपुर के स्थानिय उत्पादों को आपके यह जो उत्पादन की ताकत जुड़ी हुई है उसका सामर्थ जुड़ा हुआ है बाई और बहनों मैं इन दिनों देख रहा हूं कि कुछ गोर परिवारवादी लोग एक पुरी पार्टी परिवारवादी जन्ता से लगातार खोखले बाई देख किये जा रहे हैं वो इसी सोच पर चल रहे हैं क्योंकि उनको मालूम है कि उत्तरपेज की जन्ता इनके पुराने कारनामों को याद करके फिर से कभी उनको गुषने देने वाली नहीं है उनके नसीब में सत्ता लिखी नहीं है उत्तरपेज की जन्ता ने उनको नकार दिया है और इसलिए बड़ बोले वचन देना कुछ भी वचन देना हम यह करेंगे हम वो करेंगे उनका क्या जाता है आना तो है नहीं करना तो है नहीं बोलते जो आप मान के चलिए जब कोई बड़े बड़े बादे करता है ना तो समझ लेना वो खोकले ही होंगे गेर जिम्मेदार ही होंगे और इसलिए मेरे प्यारे भाईयों बेहनों इन लोगों के बहकावे में नहीं आयेगा इन लोगों को जब आपने मोका दिया तो इन्होंने क्या किया ये कभी मत भुलिएगा आप याद करिए इन लोगों ने शहरों को 22 गंटे और गावों को 20 गंटे बिजली देने की बात कही थी ऐसे वादे किये थे लेकिन उन्होंने ऐसा पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं किया उत्तर प्रदेश को अंधेरे में रखा और किया तो कहां किया अपने परिवार के जिले में किया परिवार वादी सोच बिजली में भी बही पर अटक गई सहारनपुर जैसे बाकी जिले ऐसे ही छोड़ दिये गए ये लोग कभी यूपी के विकास के बारे में गरीबियों के बारे में सोच ही नहीं सकते हैं इन लोगों को गरीब का दर्द ना दिखता है और नहीं वो दुख दर्द को समझ पाते हैं केंदर सरकार जो गर बनाने की योजना चलाती है उसने भी हमारे गरीबोंने भी ये परिवारबादी लोगों की निर्दियता को जेला है मैं भाईयों बहनों आपको कुझ आकड़े देना चाहता हूं बताओं क्या मैं आपको कुछ आंकड़े बताना चाहता हूं यह आंकड़े सुन करके आप चोंग जाएंगे सिरब इतने आंकड़े सुनोंगे न तो भी आपको लगेगा हाँ भाज़पा की सरकार हमेशा रहनी चाहिए आप सुनिये साथियों जब यहां पे ये गोर परिवारबादी लोग सत्ता में थे सिरब परिवार के लिए ही जीने वाले लोग सत्ता में थे तो इन्होंने मैं सिरब यहां की लोकल बात करता हूं बाहर की ने करता हूं ताकि आप चेक कर सकें इन्होंने सहारनपूर के शहरी इलाकों में 500 गरीबों के लिए गर बनाएंगे ये उन्होंने स्विकृति दी थी कितने? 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 सिरब 500 और इतनी बड़ी बाते करने वाले लोगों ने 500 गर भी बनानी पाएंगे सिरब 200 गर बनाएं कितने? कितने? याने 500 की बात की और बनाएं कितने? अब देखिए 2017 में आपने लोगों के लिए जीने वानी उत्तर प्रदेश का भला करने वाली उत्तर प्रदेश का कल्यान करने के लिए जी जान से जुटी हुई उत्तर प्रदेश को गरीबी से बाहर दिकालने के लिए काम करने वाली जब योगी जी की सरकार बनाई जो बदलाव आया उसके आंकड़े भी सुनने जैसे हैं मैं बताओं पहले की सरकार ने 500 का लक्ष रखा सिरफ 200 कर पाए योगी जी ने क्या किया भाईयो भनों सहरानपूर शहर की मैं बात कर रहा हूं 31,000 कहां 500 और कहां 31,000 गरों को स्विकृति यानि 31,000 गरीप परिवार लगपती बनाने का लक्ष और इन मैं से 18,000 का तो काम पुरा कर दिया अब मुझे बताईए भाईयो 500 और 200 के बीच में भी जो लटके पड़े रहते हैं उनकी जरुरत हैं कि 31,000 के लोगों की जरुरत है सीधी समय दे भाईयों काम करने वाली सरकार चाहिए योजनाओं को जमीन पर लागू करने वाली सरकार चाहिए और यही होती है डबल इंजिन की सरकार की ताकार सिर्फ और सिर्फ अपनी परिवार की सिवा में लगे रहने वाले लोग अपने परिवार का बना सोचने वाले लोग गरीब के लिए बलीत पीडीत सोसित वंचित के लिए छोटे किसान के लिए ये कभी भी सोच नहीं सकते काम कभी कर नहीं सकते है साथियों आपको याद होगा इन लोगों के राशन माफिया याद है न राशन माफिया ये हमारे गरीब का राशन भी खा जाते थे डबल इंजिन की सरकार ने इनके ये कारणा में भी देखे हैं कारस्तानी भी देखी है और हमारी सरकार ने उसको बंद कर दिया अलिगड का ताला लगा दिया अब मुझे बताईए जिन लोगों के खेल बंद हो गए उनको गुसा आएगा कर नहीं आएगा ये चोरी डकेती के काम बंद हो गए वो लाम बंद होंगे के नहीं होंगे वो हमारे खिलाब जहर उगलेंगे के नहीं उगलेंगे मुझे बताईए क्या मुझे इससे डर जाना चाहिए क्या मुझे काम बंद करना चाहिए क्या मुझे भाग जाना चाहिए क्या मुझे आपकी बलाई के लिए काम करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए जी जान से करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आपकी बलाई के लिए मेरी जिन्दगी खपानी चाहिए कि नहीं ख़पानी चाहिए भाईयों बैनों यह मैं तब करता हूं क्योंकि आप मेरे साथ है इसके कारण मुझे ताकत मिलती है भाईयों बैनों सो साल के सबसे बड़े संकट काल्व है कोरोना जैसी बेश्विक महामारी में गरीबों की सरकार ने किसी गरीब को भूखे नहीं सोने दिया आज करोडों यूपी वास्यों को मुप्त राशन का डबल बेनिफिट मिल रहा है इसमें बड़ी संख्या में हमारे दलीद भाई बहन पिछडा वर के साथी भी है गरीब के लिए यही सिवाभाव जो यूपी का गरीब दलीद पिछडा आज साफ साफ अनुभव कर रहा है आखों के सामने देख रहा है डबल इंजिन का डबल बेनिफिट यही उत्तर प्रदेश्ट आज चाहता है साथियों सबका साथ सबका विकास ही यूपी के विकास का मूल मंत्र है भाजपा के लिए विकास में बेटियों की सहभागीता सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है इसलिए आज हर सेक्टर को बेटियों के लिए खोला जा रहा है मुस्लिम बहन बेटियां हमारी इस साफ नियत को भली भाती समचती है हमने मुस्लिम बेटों को तीन तला के जुल्म से मुक्ति दिलाई है और हमने जो तीन तला के खिलेख कानून बनाया है उसने मुस्लिम बेटों को सुरक्षा का विश्वास दिया है लेकिन साथियों जब मुस्लिम बेहन बेटियों का सबर्थान खुले आम बाज़पा को मिलने लगा जब मुस्लिम बेटियां एक एक दो मुनिट के अपने वीडियो डालने लगी बाज़पा की सरकार की तारिफ करने लगी सद्यों के बाद इतना बड़ा सम्मान मिला इसके लिए गवरवगान करने लगी तो जो कुछ वोटों के ठेकेदार होते हैं उनकी निंद हराम हो गई वो बेचेन हो गए अरे हमारी ही बेटी मोधी मोधी करने लग गई उनके पेट में दर्द होने लगा मोधी की तारिफ में मुस्लिम बहनों के बयान उनके वीडियो देखकर इंठेकेदारों को लगा कि इन बेटियों को रोकना होगा यह बड़ी मोधी के तरफ में चली जायेगी तो गपने ही उनका राज आ जाएगा और इसलिए मुसलिम बेहन बेटियों का उनको हक रोकने के लिए उनके विकास के आकांखावों को रोकने लिए नए नए तरीके खोजे जा रहे हैं बोलोग मुस्लिम बहनों को बर्गला रहे हैं ताकि मुस्लिम बेटियों का जिवन हमेशा पीशे ही रहे साथियों हमारी सरकार हर मजलुम हर पीडित मुस्लिम महिला के साथ खड़ी है कोई मुस्लिम महिलाओं पर जुल्म न कर सके योगी जी की सरकार इसके लिए बहुत जरूरी है बाईयों बेहनों आप से बात करते हुए मैं एक और बात जरूर करूँगा मुझे परनगर में जो हुआ वो तो कलंग था ही यहां सहारनपुर में जो कुछ हुआ था वो भी निशाना बनाया जाता है सहारनपुर का दंगा इसका प्रमाण है मेरे भाईयों बेहनों प्रमाण ऐसी ही करतुतों के कारण दोहजार सत्रा में आप लोगों ने दंगा वादियों को ऐसा सबग सिखाया ऐसा सबग सिखाया और आज उत्तर प्रदेश को दंगा मोक्त करने में योगी जी को सफलता मिली लेकिन मेरे प्यारे भाईयों मैंनों आप ये मत सोचना कि ये दंगा वादी लोग शुधर गए हैं आप मत सोचना ये परिवार वादी शुधर गए हैं वो तो मोके की तलास में है मोका मिल जाए इसके इंतजार में है सहरानपूर के दंगों के बड़े गुनेगार को अब इन माफिया वादियों ने इस चुनाओं में अपना साथी बना लिया है और सिर्फ सहरानपूर की बात नहीं है पूरे पस्चिम यूपी में इन लोगों ने चुन-चुन करके अपनादियों को मैदान में उता रहा है हालत तो ये हैं कि ये लोग अब राष्ट विरोधियों को अपना प्रस्तावक तक बना रहे हैं इसका इरादा आप जरूर समझिये योगी जी की सरकार ने अपराधियों के खिलाब कारवाई की उन्हें जेल बेजा इसलिए इनका गुशा साथवे आसमान पर पहुँचा हुआ है ये लोग यूपी के लोगों से बदला लेना चाहते हैं आप से बदला लेना चाहते हैं और मैं ये देखकर हैरान हूँ कि जो लोग उस समय दंगाईयों को कोस रहे थे वो इस चुनाव में दंगाईयों के साथ गले मिल रहे हैं उनके साथ खड़े हो गए हैं बाई और बेहनों हम विकास भी करते हैं अपनी विरासत पर भी उतना ही गर्व करते हैं हम इंडस्ट्रियल कोरिडोर भी बनवाते हैं और करतार पूर सहाब कोरिडोर का भी निर्मान कराते हैं ये हमारी ही सरकार है जिसने गुरु गोविन सी जी के बीर सहाइब जाजों की स्थिमें 26 दिशंबर को बीर बाल दिवस के तोर पर गोशित किया है ये हमारी ही सरकार है जिसने 47 के पटवारे में मारे गए अपने भाई बहनों की याद में 14 अगस को विभाजन बीपी शिकास मृती दिवस गोशित किया है ये काम पहले की सरकार भी कर सकती थी लेकिन उन्होंने नहीं किया इसलिए आज देश की जनता सबसे जादा बरोसा बाजबा पर कर रही है उत्तरपदेश बरोसा बाजबा पर कर रहा है परस्सिम उत्तरपदेश बरोसा बाजबा पर कर रहा है सहरानपूर का पुरा खेत्र बाजपा पे बरोसा कर रहा है यूपी के विकास को जारी रखने के लिए इस बार आपको जादा से जादा संख्या में बोट करना है आज कल शादियों की सीजन चल रही है शादी में वेस्त होना बड़ा स्वाभाविक है लेकिन इतनी विस्तता में भी मैं आप से आगर करूंगा शादी हो बारास आने वाली हो बारास आई हो तो भी वोट देने का काम जुरूर किजिए करेंगे ना सुवेश जल्दी जल्दी वोट करेंगे ना और उसे भी वोट करवाएंगे ना वोट करने के लिए पूरे महले के सोसाइटी के लोगों से मिलेंगे ना गर गर जाएंगे ना जादा से जादा वोट करवाएंगे ना सारे रेकार्ड तोड़ देंगे ना आपके आशिरवात के लिए आपके विश्वात के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करत भारत माता के